Filmox से हम बात करने जा रहे हैं James Cameron की मूवी जो कि Avatar the way of the water अभी थिएटर में चल रही है। इसके अलावा कौन कौन सी मूवी जो James Cameron ने अपनी पूरी करियर में बनाई है और जो कि काफ़ी सुपर हिट हो चुकी है। फर्स्ट मूवी की बात करें जो था Terminator. Terminator जिसे रिलीज़ किया था उन्नीस सौ चौरासी में, जिसका बजट था साठ करोड़ और इस मूवी ने टोटल कलेक्शन किए थे सेवन हंड्रेड करोड़ यानी कि सात सौ। सेकंड मूवी की बात करें जो कि Aliens, Aliens को रिलीज़ किया गया था उन्नीस सौ छियासी में, जिसका बजट था एक सौ पचासी करोड़, जिसने टोटल कलेक्शन किया था तीन हज़ार करोड़। और इस थर्ड मूवी की बात करें जो देखिए Terminator, Terminator का सीक्वल बनाया गया था Terminator 2, जिसे रिलीज़ किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, जिसका बजट था एक हज़ार करोड़ और इस मूवी ने टोटल कलेक्शन किए थे पाँच हज़ार दो सौ करोड़। ये बंदा पहले ही से एक हज़ार करोड़ में खेलता आ रहा है। और फोर्थ मूवी की बात करें क्या ही कहने, जो कि एपिक हिस्टोरिकल आप जो भी कह लें वो कम है, Titanic. Titanic को रिलीज़ किया गया था उन्नीस सौ संतानवे यानी नाइनटीन नाइन्टी सेवन में, जिसका बजट था टोटल दो हज़ार करोड़ और इस मूवी ने टोटल कलेक्शन किए थे बाईस हज़ार करोड़। इस मूवी के जो भी कह लो, क्योंकि ये मूवी पूरे दो साल तक थिएटरों में चली थी। फिफ्थ मूवी की बात करें जो कि अवतार, जिसे रिलीज़ किया था नौ दो हज़ार नौ में और इस मूवी का टोटल बजट था दो हज़ार तीन सौ करोड़ यानी कि तेईस सौ करोड़। इस मूवी ने टोटल कलेक्शन किए थे अट्ठारह हज़ार करोड़। ये मूवी काफ़ी दिनों तक थिएटरों में चली थी। और सेकंड मूवी जो कि Avatar 2 जो चल रही है the way of the water, इसकी इन्फॉर्मेशन और इसका कलेक्शन जानने के लिए हमारे ऊपर आए बटन को क्लिक कीजिए। और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आपको पता है क्या करना है। Thank you for watching.